हालो बड़ो को सम्माल छोटो को प्यार के साथ आची क्लास शुरू करते हैं और आज सालवर्ट पेपर जैसे पिछली क्लास में हमने शुरू कराया था 28 नॉम्मर यह सकेंड सीप्ट का पेपर है जिसको आज हम लोगी हल करने जा रहे हैं चले देखते हैं पहला कोशन है इसमें देखने से 30 से 35 परशन आपको आडिया ऐसे मिल जाएगा कैसे प्रस्ट आ रहा है चुक्छे विहाल में पिछले बड़ सुगा था पर यह तो बहुत जाते अंत आता है करमिक सिखर जैविक और आवस्थापन तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा और स्थापन इकोसिस्ट यह आंसर सही है ठीक है चलिए आते हैं नेक्स कोशन देखते हैं लो कुशन नमर 2 पे कुशन नमर 2 है वरतमान में अधिकांस बिद्दूत का उत्पादन निमिखित में से मुक्त किसके उपयोग पाधारित है यह पूछ रहा है भारत में सबसेधिक उर्जा किससे बनाई जाती है और आपको क्लास में बताया भी गया था सबसेधिक उर्जा किससे बनाई जाती है तो वरतमान में सबसेधिक उर्जा तापी उर्जा पांसर प्रशन यानि को प्रश्ण नमर्ट प्रणाटक में नहीं है यह सही है पाखल मद्द परदेश में नहीं है पाखल तेलंगाना में पड़ता है तो यह प्रश्ण तेलंगाना पड़ता है और यह सुमेलित नहीं है ठीक है सिकारी देवी हिमाचर प्रदेश में सही है और दाजी गाम जम्मु कस्मीर में है आप कस्मीर हीरन हंगुल के लिए परसीद है आप जानते होंगे ठीक है कुंशन नुमर में फोर्ट के आते हैं टहीरन निम्खित में से किस लासाइंस सम्मंदित है तो यह जापान की बात है जापां में गप मताते लोग की जो खनीच वाली होते निकालने के बाद अवशिष्ट केडमियों को या खराब जिससे निकलता था वो सब नदीम भावा देती थी नदीम भावाने के करण जो है यह बाद में उसको मचलियां के अंदर गया मचलियों खाने से मनुस्व को रोख होने लगा तो इटाई-टाई रोडिया दिखीगा क की कमी की कारण होता है ठीक है चलिए निक्स आते हैं आट-टाई-टाई किसे होता है बुल्यगवी सिंड्रूम किसे होता है ठीक है नाट्रेट की कमी से क्या होता है वो सब कांसे क्लियर जाएगा कोश्चन नबर 5 में भास का चार की कृती लिलावती पार्सी में नाम लिलावती था और अपने पुत्री के नाम पे उन्होंने पुस्तक रखा लिलावती तो इसको फार्शी मनुवाद फैजी ने किया था यह अंसर आपका सही हो जाएगा अब बदायनी अब्दुलकादिल बदायनी अकबर के समकालिन थे और ऐसा कहा जाता है कि अब्दु जो है हिंदु दर्म की जो पुस्तके हैं महतपूर उसको जो है आप अर्वी कर्मट करिए तो फिर उन्होंने उन्हों करते थे एक कतन आता है कि बदायनी करता है कि अकबर के वाज़ा से मुझे दिन भर हिंदु देवी देवताओं के नाम लिखना पड़ता है क्योंकि उस प्रिशन नमर 5 पे आते हैं 6 में उन्हपी इंडिया उन्हपी इंडिया के लिखाक निमखित में से कौन है जेल नहरू बाल गंगाधर तिलक घ्यूमर अमेड कर लाला लाजपत राय तो लाला लाजपत राय की पुस्तक फिमस है उदास भारत के नाम से भी एक जामे पूछ प्रिशन आता है कि जब इनको लाठी लगा तो एक कथन है कि मेरे माथे पर लगी लाठी की हर का हर इसाब जो है सबसे पहले वेदों की रचना वेद व्यास ने किष्ण दयपाय ने किया और उसके बाद उसी के साथ ब्रामर गरंद की रचना हुआ है ठीक है और ब्रामर ग आरडग की रचना हुआ फिर वेदों का अंत यानि जो है उपनी सत्थ वेदांत कहा जाता है और लाश्ट में फिर वेदां की रचना हुआ इससाब से आंसर आपका खोवा आंसर सही है ठीक है प्रश्ण क्या पुछ रहा है कैसे लिखा गया जैसे कहा जाता है कि कानों से प्रश्ण कर जो है वेद्यास नया किष्ण दयपार ने वेदों की रचना किया और वेदों के बाद जो है तुर्ण द्रामण की रचना हुआ ठीक है आंसर यह सही है कुश्ण नमर 8 पर आते हैं जियोगराफी नमा कुस्तक किस ने लिखी टालमी अलगेंडर वार पत्र सहयंद से समंधित था तो यह प्रश्ण एक्जाम में गलत दे दिया था मिश्पिंटिक वह से और मैंने इसको सही लिख दिया उबैदुल्ला सिंधी आंसर होना चाहिए इसका क्योंकि यह जो है रेश्ण के पत्र पे इस पे रेश्ण के पत्र के माध्यां से आंदु पुशन नमर दस पे आते हैं निवलिखित में से सरकारिय आयोग का एक सदस है तो यह सब चीज़ तो रटने वाले चीज़े हैं और इसका अंसर आर्यास सीन ठीक है यह अंसर होनगे ठीक है पुशन नमर 11 पे आते हैं ग्रामीर स्वासासन से सबसे निचले ग्राम अस्तर प पुशन नमर आते हैं बारा पे नई रोसनी उजना निमखित में से किसे समधित है नई रोसनी उजना किसे समधित है क्या ग्रामिर्षेत की महिलाओं से अलफ संख्यक महिलाओं से समाजी क्रूप से पिछड़ी महिलाओं से और मलिन बस्तियों की महिलाओं से तो नई रोसन ग्रीक ने कहा, फार्सी ने कहा, रूमन ने कहा, चीनी ने कहा, आंसर होगा इसको, रूमन ने भारत को जो है, दुनिया का स्वर या बुलियन करता कहा, ठीक है, देखिए ऐसे, रूमन से क्या होता था, भारत का पले, रेसम का बैपार होता था, तो रूमन का सारा सोना, जो है पूरु बैंक में, इंपिरियल बैंक आफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, ये सबसे पहले बैंक कुला, दिखिएगा, बैंक का बंगाल, बैंक का बंगाल के अस्थापना हुआ, 1806 में इसके अस्थापना हुआ, फिर बैंक आफ मुंबई के अस्थापना हुआ, 1840 में, फ 1921 में और नाम रखा गया Imperial Bank क्या नाम रखा गया Imperial Bank ठीक है बाद ने इसको 1925 में दुबारा इसका नाम SBI के नाम सिप कर दिया गया तो State Bank of India वाला आंसर क्या होगा सही होगा ठीक है आते हैं Question No. 15 पर वर्स 2020 तक भारत के कितने पूर्व राश्पतियों को भारत रत्म परदान किया गया है यानि अभी तक भारत रत्म 2019 में दिया गया है 19 में तीन लोग को दिया गया स्वर्वी पड़व मुखड जी राश्पति थे नाना जी देश्मुख और भुपेन हजारिका 19 के बाद भारत रत्म अभी तक किसी को दिया नहीं गया है और अभी तक के इतिहास में ये आपको रटने वाले चीजे हैं 6 राश्पति को भारत रत्म प्रुसकार दिया गया है भारत का सबसे बड़ा नागरिक सम्मान प्रुसकार होता है या देखिएगा कुशन नमर 16 पे आते हैं अजादी का अमरित महसो की अवधी क्या है 15 अगस 2022 से 15 अगस 2024 तक 12 मार्च 2021 से 15 अगस 2023 तक 2 अक्टूबर 2022 से और 26 जनौरी 2023 तक 26 जनौरी 2022 से 15 अगस 2023 तक तो अजादी का अमरित महसो 75 में बड़ से सुरू किया गया 12 मार्च 12 मार्च दांडी आतरा की दिन 12 मार्च से लेकर 15 अगस 2023 तक यह किया गया यह अभी भी करेंड़ में एक्जाम में आ सकता है इसलिए इसे याद रिखिएगा 12 मार्च 2021 से 15 अगस 2023 तक अमरित महसो यह रखा गया इसी को देखते हुए जो है बाहर भी सुका सबसे बड़ा तीसरा इस्टिडियम जैपूर क्रिकेट इस्टिडियम के अस्थापना किया गया जहाँ 75,000 लोग एक साथ बैठ सकते है ठीक है कुशन नमर 17 पे आते हैं भारत के वित्मंतरी बारत के वित्मंतरी के वजट 2021 में स्वास और आरोग के लिए पिछले बर्स की तुल्ला में कितने प्रतिसफ की बिर्धी हुई तो कितने यह आपको आर्थी सरविछट जब पढ़ा जागा बजट पढ़ा जागा यह सब चीजे इजाम से पहले पढ़ना चाहिए ठीक है क्योंकि डाटा बदल जाता है इसमें आदर किएगा एक सो ताइस यह आंसर सही होगा ठीक है कुछ नम अठार पर आते हैं लियों मेंनों को किस खेल से समद्धित है जितने भी करेंड के वाड़ेट लोग है खेल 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 समद्धित उनको सीधे जानना इसमें प्रशन आएगा जीएस आपके एक्जाम में कटिन नहीं आना है यह ठीक है यह शक्रन से समद्धित है जाद रिखिए का ठीक है वीडियो जितने लोग को अच्छा लग रहा है साइब लाइक कर देना चाहिए जो लोग सब्सक्राइब कर देना चाहिए ताकि और भ और वाइस और इसी पर सभी वीडियो जाएंगे इसलिए आप उसको टेलग्राम को जाइंग कर लिजे चलिए आते हैं निम्लिगित में से उत्तर पदेश के किस जीले में जन्वरी 2021 में इस्टावेरी महस्व मनाए गया तो यह अज्ञांजी अध्या प्रियाग राज आग अगर मरसी अस्तर भी का जाता है तो सी छड़के यह सिर्वनासर नहीं होता है यह अस्तर आपके नहीं होगे या रिखिये काがए इजाम में जो भी तीन होगा तीन और एक जो एक होगा वो पहला दमाद होता है जो तीस होता है वो भी गेश्ट होता है यह एक और तीन आराम से यह लोग बना सकते हैं इसलिए जितने भी तीन वाले आप समनोंगे उसको सीधे पहले रटियेगा एक वाले को भी पहले रटियेगा ठीक है कुशन नमर 21 पे आते हैं, सोट की किस वीदी में कारण एवं प्रभाव समंद आस्तापित किया जाता है एतिहासिक वीदी, दार्षनिक वीदी, सरविछड वीदी, पुरियागात्मक वीदी, याद देखियेगा पुरियागात्मक वीदी, यह इंसा सही है कुशन नमर 22 प्याते हैं एक अच्छी परिकल्पना की निम्खित में से कौन सही विशेष्टा है समप्रत्यात्मक अस्प्रिष्टा दूसरा है व्याख्या की परिचिड़ता तो नीचे दिये कूर को आंसर क्या होगा तो केवल एक, केवल दो एक और दो दोनो, नो तो एक और नो ही दो आंसर होगा, सी, एक और दो, दोनो आंसर होगा ठीक है, कुशन नमर 23 पर आते हैं हम लोग 23 है उत्तर प्यदेश के किस जिले में भारत का पर्थम ट्रांस जेंडर बिस बिद्याले और सापित किया जा रहा है सापित कर दिया गया है, भरस्ती, गुरपूर, दिवरिया, कुशी नगर तो याद देखिएगा, जो ट्रांस जेंडर सेवा समीती है उनके द्वारा, फाजी लंगल एक बलाग है फाजी लंगल जो है कुशी नगर के अंतरगत आता है वहाँ खोला गया है, और कच्छा एक से लेके असनाक उत्तर यहां तकी पिएसडी की भी पढ़ाई होगा यानि ट्रांस जेंडर विश्विद्धाले खोला गया है, कहाँ फाजी लंगल जो एक बलाग पड़ता है, कुशी नगर के अंतरगत आता है उसी नगर ठीक है, महात्मा गाधी, महात्मा बुद्ध का, अब जानते हैं कि इस समन्दित है यह जगा निम में से कौन सुमेलित नहीं है, विश्विद्धाले अनुदाना योग 1956, अखिल भारती तकनीकी सिच्छा परसाथ 1945 में हुआ था, या रखिएगा, यह आंसर आपका, ठीक है, कुश्चन नमर 25 पर आते हैं, निम में से कौन email सेवा नहीं है, Gmail, Outlook, Yahoo mail, NetScape, तो NetScape यह आंसर सही हो जागा, ठीक है कुश्चन नमर 26 पर आते हैं, सांगड़क या कंपूटर के संदर में JPEG फाइल में क्या होता है, केवल आडियो, केवल वीडियो, आडियो और वीडियो दोनों, ग्राफिक्स, तो बताइए इसमें क्या होगा, अंसर क्या होगा इसमें, ग्राफिक्स, ठीक है, यह अंसर सह सिस्टम में केवल जीरो और एक होता है, यानि दो हो गया, आंसर क्या होगा, यह अंसर, ठीक है, कुश्चन नमर 27 पर आते हैं, एक पेंटाबाइट निम्लिखित में से, कितने, किसके लवब बराबर होता है, तो याद रिखे गार, 1024 टेराबाइट, टेराबाइट बराब एक पेंटाबाइट, ठीक है, आंसर क्या हो जागा, यह अंसर सही हो जाएगा, पुश्चन नमर 29 पर आते हैं, इंटरनेट में निम्लिखित में से कौन सा सर्च इंजन नहीं है, बिग, गूगल, याहू, बिंडोज, तो सर्च इंजन का रायत, सर्च इंजन बिंडोज नह सर्च स्वास के अध्यान से, निटरीसन के अध्यान से, तो इसका अंसर हो जाएगा, जो है, सर्च इंजनिक स्वास के अध्यान से, ठीक है, पुश्चन नमर 30 का इसञा आ ढ्रोगा, ठीक है, हम लोग एक टेस्ट्स इह सुरू कर रहे हैं, और अगर आपको समझ में आया है है नीचे सब्सक्राइब दिया है आप उसको इस्टाल करें टेस्ट को देखिए अच्छा लगे तो उसमें ज्वाइनिंग लीजिए और उसमें पूरा कंप्लीट टेस्ट है युनिट वाइस टेस्ट है और आने बल दिनों में अभी एक परड़े टेस्ट होने जा रहा है उसके त्यारी हो रही है ठीक है और वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राज भूर करिएगा अगर आपको वीडियो ऐसे ही चाहिए तो मिलते हैं इस वीडियो में जय हिन जय भारत